Hello everyone and welcome back to another video बादों को शुरू कर ले दे हम पहली अपडेट को लेकर पहली अपडेट निकल के आ रहे है एले नाइट को लेकर तो बाई एले नाइट ने निव कॉंट्राक्ट साइन कर लिया है यहां पे मल्टी यर्स का जो कॉंट्राक्ट है। वो साइन हो चुका है एले नाइट अभी और लंबे समय के लिए डब्यू डबी नाइट के इंदर रहेंगे अपना है लिया माले चीजें क्रते हैं वो और लंबे समय के लिए होईंगे एंड मैं काफी जादा खुश हूं क्योंकि डेबी डेवली पहले उतना ध्यान नहीं देती थी एले नाइड के उपर बट जब से बाई पता लग गया है डेवली की क्राउड जो है जो जनता है वो एले नेड को बहुत पसंद करते तब से जो है डेवली डेवली ने यो होजाती है तो आई डॉन तिंग की उतनी अच्छी होगी और वो इसको यह मुखा मिलेगा तो निक एलस छोड़ेगा नहीं वह मेरे को मारेगा जरूर एंड मेरे को मुखा मिलेगा तो मैं भी छोड़ूँगा नहीं मैं भी तूड़ूँगा भाई उसको तो यह चीज हो नहीं सकते प्रैक्टिकल एकर हम सोचें तो हो नहीं सकती अगर हो जा कोडी रोड्स को लेकर तो भाई कोडी रोड्स को एक और मिड मैच मिल गई इतना बड़ा चैंपियन और इसको मिड मैच मिल रही है सूचो भाई क्या यह बनलब की जो भी कोडी क्राइब भी इस थे वह अभी सच में हो रहे होंगी सच में कहा रहे होंगी कि भाई इससे अच चैंपेंशिप हो जाएगी तो डिजर्विंग है यह कुछ सिल्षिला था इंड मैं थोड़ा सा शॉक हूँ कि बैश इन बर्लिन में मैंच करवा ही क्यों रहे है क्योंकि देखो अगर रोमन की तरह को यह हो भी ने सकता ना कोई हैं तो यह कुछ बात थीМы कोड़ी रोट को लेकर कि कोड़ी को एक और मिड hep मीड major मिल चुकी है बात करते है नेक्सब्देट को लेकर जो फिरीक्ड रॉलिंज को लेकर थोड़ी से मतलब कि थोड़ी से जदा ही साड़ अपड़ेट हैova सब्सक्राइब करियर से जाही नहीं रही वो कभी न कभी किसी वजह से आ जाती है और वो इंजरी लग जाती है तो अभी वही इंजरी आज शुकी है वापस पता नहीं नी वाली इंजरी है या फिर स्टमक वाली या फिर आम वाली पता नहीं कहां की इंजरी है इंको अभी तक पुरा क्लियर बाते नहीं हुई है और वापस कब आएंगे इंका रेटन कब होगा इसकी उपर कोई भी डेट नहीं इसका मतलब काफी लंबा टाइम लगेगा भाई एंड शायद लग रहा है कि एक महीन आ फिर दो महीने हो सकतें बात करतें इस अपडेट को लेकर जो खिया रही है अपनी निक्स्ट अपडेट लेकर बिचिन काने ब्रॉक लेसे जो हो काफी काफी जो अने वाले थे एक अपडेडर रॉयल रंबल में आने वाले थे डेव जर डेबंचर को एक्ष्ट वो चुका था किए वह रोयल रंबल में डैय। तो चीजेड해요 आप फीर से इनिशली उस चीजों को कैंसल कर दिया से ज अब आने वाले यह सबम सस्सक्राइच के बाद आसकते हैं आप से मार्च में आसकते हैं, या फिर अप्रिल में आसकते हैं फैपर वरी के बाद ही आएंगे ब्रौक लेसे तो यह कुछ अपडेट है अगर जिसको लग रहा है कि भाई ब्रॉकलेसर अभी आजाएंगे परसो आजाएंगे तरसो आजाएंगे तो सोच लो वाई देख लो सुन लो कि ब्रॉकलेसर जो है वो अगले साल ही आने वाले यानि कि कि अगर पॉल हेमन नहीं है अभी तो इसका मतलब पॉल हेमन डेबड़ रोमन रेंज तीनों लोग कुछ बड़िया को कर रहे हैं मंद़ पी कुछ बड़िया बवाल बना रहे है कि जब पॉल हेमन आएंगे तो सोच लेना समझ लेना बहुत बढ़ा ट्विस्ट लेकर अब शायद बहुत जल्द आ भी जाएंगे लग रहा है कि नेक्स्ट वी क्या तो उसके या फिर उसके अगले हफ़ते आ ही जाएंगे अब देखते हैं जब भी आएंगे मैं एक और बार क्लेर कर दूँ जब भी आएंगे पॉल हैमन बहुत बड़ी चीज लेके आएंगे बन